अश्विनी जी, शुरुआत आपसे। एमपी एमएलए कोर्ट गठित हो गया, कुछ उदाहरण भी मैं देख रही थी, कुछ लोगों को सजा भी हो गई, सदस्यता भी चली गई, और कहा भी जा सकता है कि बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी। लेकिन अभी की परिस्थितियों में जब केंद्र सरकार 2020 में supreme court को आर्टिकल 8 को रिव्यू करने से रोक देता है, तो ऐसे में कितनी दूर तक जाती हुई ये बात नजर आती है आपको?
गरिमा जी 2016 में मैंने पीआईएल फ़ाइल किया था, इसमें हमारी दो प्रेयर थी। पहली मेरी मांग ये थी कि सांसद और विधायक माननीयों के लिए हर ज़िले में एक विशेष कोर्ट बनाई जाए और इनका मुकदमा एक साल के अंदर डिसाइड हो। दूसरी हमारी मांग थी कि जो लोग सजा याफ्ता हैं, इनके चुनाव लड़ने पे आजीवन प्रतिबंध लगाया जाए। वैसे एक इसके अलावा भी मेरी एक और याचिका है कि पार्टी बनाने और पार्टी पदाधिकारी बनने पे भी आजीवन प्रतिबंध होना चाहिए, लेकिन मैं अभी उसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं इसकी बात कर रहा हूं जिसमें दो मांगे थी। तो आज supreme court ने यह बोला है कि अब इसकी रेगुलर मॉनिटरिंग देश की पूरी हाईकोर्ट करेगी और जो मेन इशू था कि चुनाव लड़ने पे आजीवन प्रतिबंध, वो वाला पार्ट supreme court अब तय करेगा। जब 2017 में इस पे स्पेशल कोर्ट बनाने का आदेश हुआ, 2018 से कोर्ट फंक्शनल हुई, 2023 आते आते लगभग 250 वर्तमान और भूतपूर्व सांसदों को सजा हो चुकी है और आज वो जेल में है। जो वर्तमान थे उनकी सदस्यता खत्म हो गई, जो भूतपूर्व थे ऑलरेडी उनके चुनाव लड़ने पे बैन हो चुका है। अतीक अहमद हो, आजम खां हो, मुख्तार अंसारी हो, अफजाल अंसारी हो, ऐसे बहुत सारे लोग जिनके मुकदमे तीस तीस साल से चल रहे थे, आगे बढ़ नहीं रहे थे। तो स्पेशल एमएलए एमपी कोर्ट बनाने का ये फायदा हुआ कि लगभग ढाई सौ लोगों की सजा हो गई। ये जो मांग हमने किया है लाइफ बैन का, अभी आज की डेट में अगर किसी व्यक्ति को केवल दो दिन की सजा हो जाए, 48 घंटे की सजा हो जाए, तो वो आईएएस, आईपीएस, आईएफएस तो छोड़िए, वो क्लर्क, होमगार्ड, सिपाही, चपरासी, हवलदार के लिए भी अप्लाई नहीं कर सकता, मात्र अगर दो दिन की सजा हो जाए। यहां दो साल से दो साल तक की सजा पे तो कोई बैन ही नहीं है, और दो साल और दो साल से ज्यादा की सजा होगी तो भी केवल छह साल का बैन है। तो इसका मतलब यह हुआ कि निर्भया के हत्यारा जो जुवेनाइल था, जो तीन साल की सजा काटने के बाद बाहर आ गया, उन्नीस साल में वो बाहर आ गया, उसकी तीन साल उसको चूंकि वो कम उम्र का था, उसकी सजा तीन साल की हुई, उन्नीस साल में वो बाहर आ गया। अभी छह साल उसके ऊपर चुनाव लड़ने का प्रतिबंध है, यानी पच्चीस साल तक उसके ऊपर चुनाव लड़ने का प्रतिबंध है, और पच्चीस साल से पहले कोई चुनाव लड़ ही नहीं सकता। तो जब निर्भया का हत्यारा चुनाव लड़ने लायक हुआ, तब तक उसका चुनाव लड़ने का प्रतिबंध वाला भी सिस्टम खत्म हो गया, यानी अब वो चुनाव लड़ सकता है। अगर कोई पार्टी, मान लीजिए मैं एग्जांपल दे रहा हूं, इसका मतलब यह हुआ कि हत्यारे, murderer, chain snatcher, drug smuggler, जो ऐसे बहुत सारे नाबालिग ऐसे कामों में संलिप्त हो जाते हैं और उनकी 18-19 साल तक आते आते सजा पूरी हो जाती है बच्चा होने, जुवेनाइल होने के कारण, तो वो भी 25 साल में आके चुनाव लड़ सकते हैं, सांसद बन सकते हैं, विधायक बन सकते हैं, मंत्री बन सकते हैं।
इसलिए ये बिल्कुल गलत है। हमने उस कानून को वैलिडिटी को चैलेंज किया है।
हम्म।
हमने कहा जो कानून क्लर्क के लिए, कलेक्टर के लिए होना चाहिए, वही कानून सांसद विधायक के लिए होना चाहिए।
बिल्कुल Ashwini Upadhyay, मैंने कहा जैसे बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी, बेजा रियायत नेताओं को क्यों मिले, वो भी तब जब वो देश की सर्वोच्च संवैधानिक संस्था में बैठते हैं।
ऐसा नहीं हो आज की डेट में। नहीं, मतलब आज की डेट में गरिमा जी, गरिमा जी, जो आदमी शिक्षक नहीं बन सकता वो शिक्षा मंत्री बन सकता है, जो कांस्टेबल नहीं बन सकता वो गृह मंत्री बन सकता है, जो लेबर नहीं बन सकता, सरकारी कर्मचारी नहीं बन सकता, वो लेबर मिनिस्टर बन सकता है।
लेकिन अश्विनी जी, हाँ। एब्सोल्युटली, लेकिन हम्म हम्म लेकिन अश्विनी जी 2020 में तो केंद्र सरकार ने ही इस आर्टिकल का परीक्षण करने से supreme court को रोक दिया।
ये गलत, ये बंद होना चाहिए।
जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है, जिसका आर्टिकल 8 ये कहता है कि सदस्यता क्वैश हो जानी चाहिए, रद्द हो जानी चाहिए, उसकी वैधता का परीक्षण करने से तो supreme court को केंद्र सरकार ने रोका। यानी कि यहां पर यहां पर एक नियत का भी संकट है क्या?
सुप्रीम, देखिए, पहली बात तो ये, केंद्र सरकार क्या कह रही है, वो क्या स्टैंड लेंगे, जब फाइनल हियरिंग आएगी तो क्या दलील देंगे, वो केंद्र सरकार के वकील जाने, सॉलिसिटर जाने, अटॉर्नी जनरल जाने।
हम्म
हमारी जो दलील है बहुत सीधी सी बात है। मुझे लगता है कि आज news 24 के जो दर्शक हैं, जो सामान्य कॉमन मैन है, जो आम जनता है, उसको भी समझ में आ रही होगी। हमारा ये कहना है अगर प्रतिबंध लगाना है तो सब पे लगाओ, एक जैसा लगाओ। ऐसा नहीं होना चाहिए कि चपरासी बन नहीं बन सकते, होमगार्ड नहीं बन सकते, क्लर्क नहीं बन सकते, कलेक्टर नहीं बन सकते, लेकिन सांसद विधायक मंत्री बन सकते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म
भाई भारत में टोटल 5000 आदमी चाहिए, टोटल संसद विधानसभा में 800 सांसद, 4200 विधायक। क्या इस देश में, इतने बड़े देश में हम 5000 आदमी ऐसे नहीं ढूंढ पा रहे हैं जिनके खिलाफ कोई केस ना हो, आपराधिक मुकदमा ना हो?
दागी ना हो।
अच्छे लोग नहीं ढूंढ सकते क्या? मुझे लगता है आप पांच लोग तो यहीं बैठे हैं, आप टोटल छह लोग बैठे हैं आपके इस समय स्टूडियो में बैठे हुए, तो छह लोग तो ऐसे ही हैं जिनके खिलाफ कोई मुकदमा नहीं है।
वेरी वेल सेड।
मेरा ये मानना है इस देश में बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, उनको आगे आना चाहिए, उनको politics में आना चाहिए। जब तक ये खाली नहीं करेंगे अपराधियों ने जगह कब्जा कर रखा है, तब तक उनके लिए जगह नहीं बच पाएगी।
लेकिन Ashwini Upadhyay, आप bjp नेता भी हैं, ऐसे में आपकी भूमिका और ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। आप bjp से भी ताल्लुक रखते हैं और इसीलिए मैंने केंद्र सरकार के स्टैंड पर सवाल पूछा आपसे।
नहीं, मैं मैंने आपको बताया मैं bjp के प्रवक्ता नहीं हूं और कोई पीआईएल करता हूं तो किसी पार्टी से पूछ के, bjp से पूछ के या किसी से पूछ के नहीं करता हूं। ये मुझे जो लगता है कि राष्ट्रहित में जो होना चाहिए, समाज के हित में जो होना चाहिए, वो मैं पीआईएल करता हूं। और मुझे इस बात का गर्व है गरिमा जी कि भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा होने के बाद मैं ये पीआईएल कर पाता हूं।
हम्म
कोई एक पॉलिटिकल पार्टी बताइए जो अपने कार्यकर्ताओं को इतनी लिबर्टी देता हो कि वो कोई पीआईएल कर सके।
ठीक है,
मुझे congress का कोई एक एक वर्कर बताइए जो supreme court में आके पीआईएल करता हो। सपा का, बसपा का, टीएमसी का, दुनिया भर की पार्टियां हैं, कोई एक पॉलिटिक, कोई एक बताइए पॉलिटिशियन जो आके supreme court में पीआईएल करता हो। मुझे इस बात
ठीक है Ashwini Upadhyay, मैंने कहा वेरी वेल सेड, मैंने कहा ही आपको कि जो दलील आप दे रहे हैं वो इतनी जायज और इतनी सॉलिड स्ट्रांग दलील है।